हेलो, मैं अभिषेक और आप देख रहे हैं prime course YouTube channel. Engineering mechanics course में हमने लीवर से स्टार्ट कर चुका है और लीवर पे एक थियरी वीडियो और एक न्यूमेरिकल का वीडियो बनाया है। उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस वीडियो में हम न्यूमेरिकल नंबर सेकेंड देखते हैं। The lever ABC of a component of a machine is hinged at B. ये बी पॉइंट पे हिंज्ड है, okay, and is subjected to a system of coplanar force as shown. Neglecting friction, find the magnitude of the force P to keep the lever in equilibrium. हमें फोर्स P का मैग्नीट्यूड फाइंड करना है to keep the lever in equilibrium. तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। लीवर क्या होना चाहिए? इन इक्विलिब्रियम में होना चाहिए। Also determine the magnitude and direction of the reaction at B. तो इस टाइप के क्वेश्चन में हम मोस्टली क्या करते हैं, मोमेंट अबाउट हिंज पॉइंट ले लेते हैं, ठीक है। उसके लिए हमें क्या चाहिए, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। और आपका यहाँ पर लेंथ दिया हुआ है, ए बी इजकल टू दिया हुआ है ट्वेंटी सेंटीमीटर और B C is equal to twenty four centimetre, ठीक है। तो ये जो सिक्स हंड्रेड न्यूटन फोर्स है ये परपेंडिकुलर नहीं है बी सी पे, बी सी पे परपेंडिकुलर नहीं है। अगर हम बी पॉइंट में मोमेंट लेते हैं, क्योंकि बी पॉइंट क्या है हमारा हिंज पॉइंट है, तो बी सी पे सिक्स हंड्रेड न्यूटन का फोर्स परपेंडिकुलर होना चाहिए, लेकिन नहीं है। और फोर हंड्रेड का भी फोर्स परपेंडिकुलर नहीं है बी सी पे, ये वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी एंगल के साथ है बी सी पे। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, रिजोल्व करना पड़ेगा फोर्स, ठीक है। तो रिजोल्व करते हैं, पहले हम एक वन बाई वन रिजोल्व करते हैं। ये सी पॉइंट ले लेते हैं, ये आपका सिक्स हंड्रेड का फोर्स है और ये आपका फोर हंड्रेड न्यूटन का फोर्स है। ये आपका बी पॉइंट है और ये हॉरिजॉन्टल थर्टी डिग्री पे है, ठीक है। और जस्ट इसी के पैरेलल जो ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये लाइन इसी के पैरेलल हम यहाँ पर ड्रॉ करेंगे तो ये थर्टी डिग्री हो जाएगा, ठीक है। और हमें बीसी पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना है, तो उसको हम ड्रॉ कर दे रहे हैं।
ठीक है, इसको हम दूसरे कलर के साथ शो कर दे रहे हैं ताकि आपको आसानी हो जाएगा समझने में। ठीक है, ये परपेंडिकुलर किस पे, बी सी पे। तो ये एंगल कितना हो जाएगा, ये एंगल आपका 60 डिग्री हो जाएगा। जब ये 60 हो गया तो ये 30 डिग्री हो जाएगा। और ये जो, ये जो आपका लाइन है, ये, ये क्या है, 6 को एक्सटेंड करेंगे तो ये हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा 600 न्यूटन। ठीक है, और मैं आपको बता दे रहा हूँ कि 60 डिग्री कैसे आया। ये आपका सी पॉइंट था और 600 न्यूटन फोर्स को हमने एक्सटेंड किया, और ये आपका बी है, यहाँ पर आपका सी है, ये आपका 400 है। और मैंने ये बोला कि बी और सी पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करते हैं, तो परपेंडिकुलर लाइन जब ड्रॉ होगा तो ये क्या होगा, 90 होगा, और ये पहले से 30 है और ये 90 है, तो ये क्या हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा। वहीं तो मैंने लिखा हूँ 60 डिग्री। और ये, ये और ये, ये 90 है और ये 60 है, तो ये क्या हो जाएगा, 30 डिग्री हो जाएगा। आप समझ में आ गया? ठीक है, अब आगे चलते हैं। हमने एंगल लिख दिया और अब इसको रिजॉल्व करते हैं उस, उस एंगल पे। तो क्या होगा, 600, 600 फोर्स को रिजॉल्व करते हैं, 600 कॉस 60 डिग्री और 400 को रिजॉल्व करेंगे तो क्या होगा, 400 कॉस 30 डिग्री। अगर आपको फोर्स को कैसे रिजॉल्व करते हैं अगर ये समझ में नहीं आता है तो उस पर भी वीडियो है, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आपको फोर्स को कैसे रिजॉल्व करते हैं समझ में आ जाएगा। मैं आपको जस्ट शॉर्ट में बता दे रहा हूँ थोड़ा सा। सपोज ये आपका एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है और ये एक फोर्स है 20 न्यूटन का जो एक्स एक्सिस से 30 डिग्री के एंगल पे है। तो एक्स एक्स अगर इसको 20 डिग्री न्यूटन को रिजॉल्व करना पड़ेगा तो क्या होगा, 20 cos 30 degree. Cos always, always उस एक्सिस के साथ होगा जिस एक्सिस के साथ वो एंगल, एंगल बना रहा है। तो 20 डिग्री न्यू-, 20 न्यूटन 30 डिग्री के साथ एंगल पे किसके, किस एक्सिस के साथ है, एक्स एक्सिस के साथ, इसलिए यहाँ पर कॉस आया। तो वाई पे क्या हो जाएगा, 20 साइन 30 डिग्री। सपोज ये सेम क्वेश्चन इस तरह से होता, thirty degree twenty newton. ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस। तो अब ये थर्टी डिग्री किस एक्सिस के साथ है, वाई एक्सिस के साथ। तो वाई एक्सिस पे क्या हो जाएगा, कॉस हो जाएगा। तो जिस एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है उसमें हम कॉस से मल्टीप्लाई करेंगे, तो twenty cos thirty degree. Confusion नहीं होना है कि कॉस कहाँ पे लें और साइन कहाँ पे लें। जिस एक्सिस के साथ है उस एक्सिस पे कॉस लेना है, जिस एक्सिस के साथ नहीं है उस पर साइन लेना है। तो एक्स एक्सिस पे क्या हो जाएगा, ट्वेंटी साइन थर्टी डिग्री। हमने सेम कंसेप्ट यहाँ पर हमने यूज किया है, ठीक है। और हम आगे चलते हैं। अब इसी को बी पॉइंट को एक्सटेंड करते हैं हम। ये आपका ए है और यहाँ पर एक आपका पी फोर्स है जो सिक्सटी डिग्री के साथ है। इसको भी रिजोल्व करना है। ये आपका पी है, तो यहाँ पर रिजोल्व करने के बाद क्या हो जाएगा, P sine sixty degree. Same concept जो हमने बताया आपको, ठीक है। हमने सारे फोर्स परपेंडिकुलरली रिजोल्व कर लिया है। अब हमें क्या करना है, taking, taking moment about B, taking moment about B and equating same, ठीक है। ये हम यहाँ पे करते हैं, taking moment about B and equating same. तो फिर एक बार मैं आपको ड्रॉ कर दे रहा हूँ। ये आपका सी पॉइंट हो गया, ये आपका सिक्स हंड्रेड न्यूटन का फोर्स, ये आपका फोर हंड्रेड न्यूटन का फोर्स, ये आपका ए पॉइंट है। ए पॉइंट पे पी न्यूटन सिक्सटी डिग्री के साथ है, तो इसको परपेंडिकुलर करने के बाद यहाँ पर हो गया था पी साइन सिक्सटी डिग्री, ठीक है। और ये बी पॉइंट है आपका, तो बी सी पे हमने एक परपेंडिकुलर लिया, ये आपका सिक्सटी डिग्री, ये आपका थर्टी डिग्री, ये आपका थर्टी डिग्री और बी सी थर्टी डिग्री पे है हॉरिजॉन्टल के साथ। ये सारा फिगर एंगल है जो आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है और हमने कुछ एंगल निकाले हैं। और ये जो बी सी पे परपेंडिकुलर है, इस पे हम, इस पे हमने सिक्स हंड्रेड और फोर हंड्रेड को रिजॉल्व किया तो आया था कुछ ऐसा सिक्स हंड्रेड कॉस सिक्सटी डिग्री और फोर हंड्रेड कॉस थर्टी डिग्री, ठीक है। और मोमेंट फाइंड करने में हम जो जो साइन कन्वेंशन को यूज करेंगे, क्लॉकवाइज पॉजिटिव और एंटी क्लॉकवाइज निगेटिव, तो इसको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब हम मोमेंट अबाउट बी फाइंड करते हैं। मोमेंट अबाउट बी फाइंड करना है तो क्या होगा, सिक्स हंड्रेड, पहले हम ये पी वाले फोर्स को लिखते हैं, P sine sixty degree into twenty, क्योंकि ए बी इजकल टू क्या है, ट्वेंटी सेंटीमीटर और B C is equal to twenty four centimetre, ठीक है। ये प्लस होगा क्योंकि ये जो पी साइन सिक्सटी डिग्री है ये क्लॉकवाइज है। क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉक कैसे फाइंड करेंगे, जो फोर्स है उसके डायरेक्ट, जिस डायरेक्शन में लग रहा है उस डायरेक्शन के थ्रू आप जिस पॉइंट पे फाइंड कर रहे हैं उस पॉइंट पे जाने की कोशिश कीजिए। तो हम जा रहे हैं तो क्लॉकवाइज जा रहे हैं, तो क्लॉकवाइज जा रहे हैं तो प्लस हो गया, ठीक है। ये जो सिक्स हंड्रेड कॉस सिक्सटी डिग्री है ये किस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में फोर्स जा रहा है उसका, तो जिस डायरेक्शन में फोर्स जा रहा है उस डायरेक्शन में जाके और जिस पॉइंट पे फाइंड करना है उस पॉइंट पे हम जाने की कोशिश करेंगे। तो ये एंटी क्लॉकवाइज है, तो minus six hundred cos sixty degree into distance क्या है बी सी का twenty four centimetre, twenty four, again four hundred thirty degree इसी पे है, यही वाला परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर फोर्स है बी सी पे जो लग रहा है, और इसको भी हम पहुंचने की कोशिश करेंगे जिस पॉइंट पर फाइंड कर रहा है बी सी बी पॉइंट पे, तो भी एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है, तो minus four hundred cos thirty degree into twenty four equal to यहाँ पर जीरो होगा, इक्वल टू जीरो। तो P sine sixty degree into twenty equal to six hundred cos sixty degree into twenty four plus, plus हो जाएगा क्योंकि अब इक्वल टू, इक्वल टू के, राइट साइड जा रहा है तो साइन चेंज हो जाएगा। Four hundred cos thirty degree into twenty four. तो यहाँ से P इक्वल टू क्या हो जाएगा, six hundred cos sixty degree, यहाँ पर सिक्सटी डिग्री होगा, into twenty four plus four hundred cos thirty degree into twenty four and divided by sine sixty degree into twenty. जब कैलकुलेट कीजिएगा तो P equal to eight hundred ninety six newton आएगा। बस कैलकुलेशन है, इजी कैलकुलेशन जो आप कर सकते हैं। तो इस तरह से इस टाइप के प्रॉब्लम्स को आप सोल्व कर सकते हैं। सिंपल आपको सबसे पहले फोर्स को रिजोल्व करके आपको जिस एक्सिस पे, जिस पॉइंट पे निकाल रहे हैं उस पॉइंट पे परपेंडिकुलर फोर्स फाइंड करना है रिजोल्व करके। अगर परपेंडिकुलर फोर्स नहीं है तो उसको रिजोल्व कर देना है, ठीक है। दूसरा स्टेप, हिंज्ड पॉइंट के अलोंग आप मोमेंट फाइंड कर लीजिए। हिंज पॉइंट पे आप मोमेंट फाइंड कर लीजिए एंड इक्वेटिंग द सेम, और दोनों को इक्वेट कर दीजिए। जो आपका इक्वेशन एक बनेगा और इस इक्वेशन से आप एक अननोन जो भी है उसको फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। और मोमेंट फाइंड करते वक्त आपको जो साइन कन्वेंशन लेना है, क्लॉकवाइज प्लस और एंटी क्लॉकवाइज माइनस। तो इन सारे पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना है इस टाइप के प्रॉब्लम्स को करते हुए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और Like करें, अपना फीडबैक कमेंट में ज़रूर दें। इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें और Subscribe करने के लिए यहाँ पर क्लिक करें। थियरी का जो क्वेश्चन है वो देखने के लिए यहाँ पर क्लिक करें और जो प्रॉब्लम नंबर वन है इसी टॉपिक पे उसको देखने के लिए यहाँ पर क्लिक करें। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।